तो इस वीडियो में लोगों को कारबॉक्सलीग एसिट का जो नेचर है वो इन कंप्रिजन तो अल्कोहल यानि कारबोनिल कंपाउंड जो अधर है उसके कंप्रिजन में में देखेंगे कि कैसा एसिडिक होता है या बेसी होता है साथी साथ हम लोग एमाइड और इस्टर के क्वालिटेट्व टेस्ट कैसे पहचानेंगे कि इस्टर या इमाइड मौजूद है तो उस पर यह वीडियो है तो लेस्ट टार्ट इस वीडियो कारबॉक्सलीग एसिट के बारे में हम सभी जान चुके हैं इससे पहले हम लोग इ यह दो नोको मिला के बनायों गया है यहां पर आप इसको देख सेते हैं और सी सिंगलवांड वे यानि किसी compound में एक कर्वाक्सिली ग्रूप प्रेजेंट है या दो कर्वाक्सिली ग्रूप प्रेजेंट है या तीन इसके आधार पर उनको हो लो Mono-Di-Tri-Cardboxylic Acid compound कहते हैं जिसे amino acid का एक अच्छा एक जाम पाल है जहां पर जब बेसिक होता है यानि लांग चेंड औरूम अच्छें लग बारा इस तरीके कりचेंड यान फेटी एक नाम सो जाकते हैं जाथ है इसीजिटी औरफ-कॉर्बाफ सिलिक अगर हम बात करते हैं तो क्याध estas ho 제ותे हैं यह वीक से होते हैं एसिट की यह होते हैं कर्कि यह इशली आडय समस्क्राइज न सबसे बॉर्डों जो ती जो ज्यादा ज्यादा डोनेट करेगा वो उतना ज्यादा एसटी होगा यहां पर आप इसका उक्विरियम कॉंस्टेंट अगर आप निकालें अगर निकालें कॉंस्टेंट अबाउद रीक्षिंट जो है आर्सी डेबल बांडो तो यहां पर जो के वैलू आफ कार्बाक्तिली के सिट का वो टेन की पॉर मानस फॉर से पॉर मानस फाइव के बीश में है और जो इस अधार पर अगर इसका कॉंस्टेंट के वैलू देखी जाए इस्टी के सिट की अगर देखा जाए तो 1.74 इंटू 10 पॉर मानस फाइव इसको अगर हम करते हैं तो इसका जो पी एच है वह फोर से फाइव के बीच में आएगा जो पीचे वैलू है एस्टी के सिट की अगर निकाले जाए तो 4.76 इस देख सकते हैं पीच में होने का मतलब है अब देख सकते हैं कि यह 45 मतलब 6 7 x 6 तक तो हमारा श्री जाता है 7 मु कि नीट्रल प्याद एड़ नाइन टेन एलेवन टोईल किस तरह से चोला जाता है कि कुल मिला के अगर देखा जाए तो फॉर फाइट के लगभग जो कंपाउंड अपना पीके वैलू देते हैं तो आप समझ सकते हैं वहाँ पर कि वह वीखी होंगे वीक एसट क्योंकि दो त क्यों यह होता है यह कि जो किया जाएगा तो मिलेशन लुट डबी के यह जो होता है वह जितना कम होगा वह जितना ज्यादा हो जाएक तो अग्यादी तो पीके वैलू फॉर से 5 एलकोहल जो है वह 14-16 तो अब आप देख सकते हैं कि इसका pH जो होगा 14-16 के बीश में पड़ेगा अलकोहल का और acid जो है उसका 4-5 के बीश में पड़ेगा तो इस अधार पे भी आप देखें तो यह क्या होता है कम-acid होता है और वो अलकोहल बेसिक होता है अबनेजिशन ऑप कर्बाइजिशन और शिफ्टिंग ऑफ निगेटिव चार्ज फ्रॉम वन ऑक्सिजन तो अनौधर हैंस सेपरेशन एंड क्रिएशन ऑफ अनलाइक चार्ज तो प्रोडूस फोर्स ड्राइफ तो आयोनाइज जब भी इसमें टीक लोकलाइजिशन होता है तो जो कर्बाइजिशन ग्रूफ होते हैं कर्बाइजिशन जो है उसमें आप देख सेकते हैं एक ऑक्सिजन इधार होता है एक ऑक्सिजन होता है तो चेंज होता है ठीक है शिफ्टिंग ऑफ निगेटिव चार्ज होता है एक से दूसरे oxygen पिश्री फोटा है और नया चार्ज जो होता है create होता है so equilibrium shifted to right side and carboxylic acid ionized faster than alcohol और इस वज़े से जो alcohol है उसकी तुलना में अगर देखेंगे तो यह बहुत तेजी से ionized होता है अच्छा जब ionized होने का मतलब है कि वो HD हो रहा है क्योंकि इसमें OH है और shift हो रहा है ही वो produce कर रहा है ionization of alcohol to produce anion there is no ionization of alcohol to produce anion and there is no delocalization of charge and hence ionize this slowly and equilibrium shifted to left अगर alcohol को हम देखें तो वहाँ पर जो delocalization होता है anion produce करता है anion negative charge होता है मगर delocalization of charge होता है वहाँ नहीं होता है और इसकी वज़े से वो ionize जो होता है वो slowly होता है और equilibrium जो होती है वो left की तरफ shift होती है तो इस तरीके से alcohol के तुल्ला में अगर आप देखेंगे तो carboxylic acid जो होता है वो ज़्यादा HD होता है inductive effect हम लोगोने इससे पहले के वीडियो में देखा है आप एक बार inductive effect को और अच्छे से पढ़ने inductive effect जो यह उसमें बताता है कि electron जो withdrawing group होता है उसकी वज़े से भी acidity जो है वो interfere होती है alcohol में वो कम है और carboxylic acid में वो चीज़ जादा है electron withdrawing group तो आप समझ सकते हैं उसकी वज़े से भी carboxylic acid जो है वो alcohol से more acid होता है there is a difference in electronegative between carbon and oxygen there is partial positive charge on carbonyl carbon which induces pluralization of electron in OH bond वही चीज़ में आपको बतारा तक inductive effect जो होता है उसकी वज़े से भी carboxylic acid जो है वो alcohol की तुलना में ज्यादा acid है electron withdrawing effect of carbonyl carbon weakens OH bond and facilitate ionization of carbonyl acid compared to alcohol electron withdrawing effect की वज़े से जो carboxylic group है वो alcohol की तुलना में बहुत जल्दी ionize हो जाता है और ionization होने की वज़े से यह उससे ज़्यादा acetic होता है structure आपके सामने है इसमें जो carbon देख रहा है है आप इस पर carbon carbon है और h i n इसमें produce होता है इसकी वज़े से अधर जो का अधर जो carbon compound है उसकी तुलना में ज्यादा acetic होता है अब qualitative test for ester इसी में लोग esters के qualitative test को भी देख लेंगे इसे phenophthalene test है तो 0.1 ग्राम of sample प्लस वाटर यह वाटर अट करेंग डिस्टिल वाटर तू ड्रॉप of phenophthalene फिर dilute sodium hydroxide solution drop by drop till pink color refreshes और फिर pink color जो हो डिसपीर हो जाएगा इस्टर ग्रूप जो होगा वो present हो फिर hydroxamic acid test इसमें क्या करेंगे 0.4 ग्राम of compound जो होता है वो hydroxyl amine और ethanol and ethanolic sodium hydroxide यह mixture बना के उसमें 0.4 ग्राम compound को डाल देंगे heat cool and acyl डाल देंगे and add ferriculite डाल देंगे deep red color आजाएगा और हम बताएंगे कि ester group इसमें है तो यह दो test है जिसके तरुम लोग किसी compound में ester present है उसको हम बता सकते हैं इसी तरह amide का भी टेस्ट आप यहीं पर देख लेंगे sodium hydroxide test के नाम से उसका पहला test है जिससे 0.1 gram sample है 10 drop of sodium hydroxide solution है उसको boil कर देंगे evaluation of ammonia ammonia निकलेगे जो कि turmeric paper को red color में change कर देगे amide is present हम कह सकते हैं कि उसमें amide present है hydroxymic acid test के बात करें तो 0.2 gram of sample plus 2 ml of hydroxyl amine hydro fluoride plus boil on water bath for 5 minutes उसको cool करेंगे and few drops of ferric fluoride उसमें डालेंगे इसके बात देखें नाइट्र से टेस्ट है इसमें 0.2 gram of sample plus 2 ml of dilute scl करेंगे उसमें फिर sodium nitrate डाल देंगे दोय में ब्रिस्क इफर्विशिंस due to evaluation of nitrogen nitrogen gas evaluate होगी उसमें से निकलेगी bubbles के रूप में amide को भूलोग कहेंगे कि amide confirm है amide है यसी लास्ट टेस्ट है hydrogen peroxide test 0.2 gram of sample plus 1 ml of water and add 7 to 8 drops of hydrogen peroxide heat करेंगे जब तक वो बॉयल ना हो जाए cool फिर add drops of FECL3 1 to 2 drops FECL3 डालेंगे blue color आजाएगा aromatic amide confirm है इस तरह से हम लोग यहां पर amide और ester कर टेस्ट कर सकते हैं और acidity of carboxylic acid को भी आपर हम लोग समसे कते हैं these are very important chapter so study well thank you